ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं newsabhiabhi, खबर, तहकीकात, हकीकत।
भयंकर गर्मी के साथ साथ बड़गांव क्षेत्र में बिजली व्यवस्था पूरी तरह से पटरी से उतर गई है। अघोषित बिजली कटौती से नाराज भारतीय किसान संगठन ने क्षेत्रीय ग्रामीणों के साथ मिलकर बिजली उपकेंद्र पर धरने पर बैठ गए। करीब दो घंटे तक नारेबाजी करने बाद मौके पर पहुंचे विभागीय अधिकारियों को एक ज्ञापन सौंपा। गुस्साए किसानों ने एसडीओ के आश्वासन पर धरना तो समाप्त कर दिया, लेकिन बिजली व्यवस्था जल्द सुधार न होने पर आंदोलन की कड़ी चेतावनी भी दी। मंगलवार की दोपहर भाकिसं के जिलाध्यक्ष अजब सिंह के नेतृत्व में दर्जनों कार्यकर्ता सर्विस रोड स्थित शिमलाना सिसौनी उप बिजली केंद्र पर एकत्रित हुए, जहां पर कार्यकर्ताओं ने बिजली कटौती की समस्या को लेकर घंटों तक हंगामा किया और विभागीय अधिकारियों पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर नारेबाजी करने लगे। हंगामे की सूचना पाकर विभागीय अधिकारी जेई सुशील कुमार,एसड़ीओं सुधीर कुमार पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे तथा गुस्साए ग्रामीणों को उनकी समस्या का शीघ्र समाधान कराने का आश्वासन देकर बामुश्किल शांत कराया। इस मौके पर जिलाध्यक्ष अजब सिंह ने कहा कि देहात क्षेत्र में बिजली व्यवस्था बुरी तरह से चरमरा गई है। 24 घंटे में 12 से 14 घंटे तक की कटौती हो रही है। कई बार शिकायत के बाद भी अधिकारियों ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिजली कटौती से किसानों की धान, मक्का, ज्वार और गन्ना आदि की फसलें सूख रही हैं। चेतावनी दी कि अगर शीघ्र ही उनकी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो विभाग के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा। हंगामा करने वालों में रकम सिंह, काका, सतीश, ऋषिपाल, राज सिंह मास्टर, संजीव, जॉनी, सूरज, अतुल आदि मौजूद रहे।
मसले में गया।
हमारे पास में शिमलाना गांव पड़ता है, उसकी 20 दिन से लाइन बंद थी, उन्हें बिजली सप्लाई नहीं मिल रही थी, उन्हें फसल सूख रही थी उनकी। वे परेशान थे किसान, किसान की फसल सूख जा तो उससे क्या फायदा होगा इन बिजली वालों को। इनका टाइम से बिजली ना देना ही धरने का कारण बना। हाँ, एसडीओ पहुंचे और एक्शन से बात हुई। इनकी शिमलाना गांव की लाइन अलग की जाएगी 20 दिन के अंदर अंदर और 10 घंटे इन्हें लगातार बिजली दी जाएगी बिना कट के। लोगों ने, अधिकारियों ने आश्वासन दिया, इन्हें ज्ञापन दिया गया, इन्होंने आश्वासन दिया कि 10 घंटे लगातार बिजली देंगे और 20 दिन के अंदर अंदर लाइन ठीक कर दी जाएगी।